नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। हाईकोर्ट ने कानून व्यवस्था बनाए रखने के निर्देश दिए। छह को सुनवाई होगी। ज्ञानवापी के तहखाने में पूजा पर रोक नहीं। तमिल अभिनेता विजय राजनीति में उतरे, नजर 2026 के चुनाव पर। अब फ्रांस में भी भारत की यूपीआई सेवा की शुरुआत। केंद्र सरकार उनतीस रुपए किलो में भारत चावल बेचेगी। भाजपा का अधिवेशन 16 से 18 तक भारत मंडपम में। हर्ष मंदर के एनजीओ पर सीबीआई की छापेमारी। पाकिस्तान आर्थिक संकट से चलते सरकारी एयरलाइंस बेचेगा। केन्या में गैस से भरे टैंकर में विस्फोट होने से आग लगी, तीन की मौत, 300 घायल। कनाडा में खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर के दोस्त के घर पर गोलीबारी। अमेरिका के फ्लोरिडा में एक छोटा विमान क्रैश होने से कई लोगों की मौत, जांच जारी। अयोध्या में राम मंदिर के बाद बांग्लादेशी हिंदू दहशत में, बांग्लादेश में यात्रा रोकी, मंदिर तोड़ मस्जिद बनाने की धमकी। आईटी नियमों में संशोधन पर हाई कोर्ट का खंडित फैसला। अर्जेंटीना में सब्सिडी कटौती के विरोध में उग्र प्रदर्शन। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को 40 सीट भी मिलेगी, इसमें संदेह, mamtabanerjee ने कहा। चंडीगढ़ मेयर विवाद में दिल्ली में आप और भाजपा का प्रदर्शन, 200 से ज्यादा गिरफ्तार, लंबा ट्रैफिक जाम। पांच साल में विदेश में 403 भारतीय छात्रों की मौत हुई, विदेश मंत्री ने कहा। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।